Hello student, welcome to my channel my NCERT Engineering Classes. Today we are going to start a new chapter of class 8, that is chapter number 13, direct and indirect proportion. Direct and indirect proportion are a part of ratio और fraction, ठीक है, ये एक ratio और fraction का part होते हैं। Now in this chapter only we can discover about two topics, direct proportion and indirect proportion. Direct proportion में कोई भी आपके पास दो क्वांटिटी है या कोई भी दो ऑब्जेक्ट है, support, suppose x and Y, तो अगर x increase हो रहा है तो y भी इंक्रीज होगा, ठीक है। अब वो कैसे इंक्रीज होगा, let us see the example. Suppose हमारे पास टाइम है और यहाँ पे डिस्टेंस है, ठीक है। टाइम है हमारा 10 मिनट, 10 मिनट में कितना डिस्टेंस लग रहा है, 1 किलोमीटर। 20 मिनट्स, 20 मिनट्स में कितना चल रहा है वो, 2 किलोमीटर, या कितना उसे ट्रेवल करा जो भी इंसान या जो भी बाइक चला रहा है। 30 मिनट्स में कितना है, 3 kilometre and so on. 40 kilometre में कितना है, 4 किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम x मान लेंगे और इसको हम y मान लेंगे। तो मतलब डायरेक्ट प्रोपोर्शन में ये होता है कि x की वैल्यू इंक्रीज होगी तो उसकी जगह क्या होगा, y भी इंक्रीज होगा। ये देखो 10, 20, 30, 40 इंक्रीज होते जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो इसका डिस्टेंस भी देखिए आप बढ़ता जा रहा है, 1 हुआ, 2 हुआ, बढ़ा, फिर 3 हुआ, फिर और ज़्यादा बढ़ा, फिर 4 हुआ। मतलब x increase होगा तो y भी इंक्रीज होगा। अब यहाँ पे कंडीशन होती है x upon y equals to k। x upon y मतलब उनका जो रेशो होगा। अब रेशो निकालो आप सबका, 10 के अपॉन में ये x है ये y है, 1 तो कितना आएगा 10। अब 20 अपॉन 2 करो, 20 के अपॉन में 2, 2 1 जा 2, 2 10 20, 10 आएगा। 30 के अपॉन में, 30 के अपॉन में क्या करोगे, x upon y, तो ये x है अपॉन में y, y क्या है यहाँ पे 3, तो 30 10 आएगा। 40 मतलब x upon में y, अब इसका y क्या है 4, तो इन सब का प्रोपोर्शन कितना आ रहा है ये देखना है, 10 10 10 10 10, प्रोपोर्शन 10 आ रहा है, मतलब k क्या होगा यहाँ पे फिक्स होगा, फिक्स मतलब कुछ ना कुछ कांस्टेंट होगा, ठीक है, इक्वल होगा वो। अब इसके क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, so let us solve one example for direct proportional and how to solve the case for direct proportion, ठीक है। आपके पास एक क्लॉथ है, बाजार में एक क्लॉथ है, ठीक है, उसका यहाँ पे रुपीस दी हुई है, 3 मीटर कॉस्ट, 3 मीटर का क्लॉथ है वो कितने रुपए में पड़ रहा है, 300 रुपीस में पड़ रहा है, ठीक है। तो 9 मीटर का क्लॉथ कितने रुपए में पड़ेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। तो आप समझोगे कैसे कि ये क्वेश्चन डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है कि इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल का है। अभी हमने हालांकि इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल स्टार्ट नहीं करा है, बट मैं आपको बता देती हूँ डायरेक्ट प्रोपोर्शन में क्या इंपॉर्टेंट था। x की वैल्यू इंक्रीज होगी तो y भी इंक्रीज होगा, और कंडीशन क्या थी, x upon y equals to K. तो देखो x इंक्रीज हो रहा है थ्री मीटर, थ्री मीटर की वैल्यू थ्री हंड्रेड मीटर है, थ्री मीटर क्लॉथ की वैल्यू कितनी रुपीज है, तीन सौ रुपये है। तो नाइन मीटर की क्या होगी, और ज़्यादा होगी, इसका मतलब वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो कंडीशन क्या थी, x upon y equals to K, तो ये x हो गया और ये क्या हो गया, y हो गया। थ्री अपॉन में y कितना है, three hundred equals to K, K क्या है यहाँ पे, अब नाइन, तो नाइन को ऊपर रख लिया। अब यहाँ की निकालनी है तो इसको आप या तो a मान लेना या x मान लेना, आप कोई सा भी वेरिएबल मान सकते हो। तो इक्वल्स टू यहाँ पे नाइन के अपॉन में ए, अब थ्री का मल्टीप्लाई ए से कर दो और थ्री हंड्रेड का मल्टीप्लाई नाइन से कर दो, तो three A equals to three hundred multiply by nine, cross multiply हो गया। तो three A equals to nine three या ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, तो ए इक्वल्स टू क्या चल रहा है, twenty seven hundred, three equal to के इधर आएगा मल्टीप्लाई में तो क्या आ जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, डबल जीरो का डबल जीरो, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन हंड्रेड। तो हमारे नाइन मीटर क्लॉथ की कितने रुपीस क्या आएगा, नौ सौ रुपये का आएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपकी वैल्यू, नाइन हंड्रेड वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, नौ सौ रुपये का आएगा नौ मीटर का कपड़ा। अब यहाँ पे एक ए लिया है हमने, कुछ भी ले सकते हैं, X Y, Y one, Y two, कुछ भी वेरिएबल हो सकता है। तो ऐसे हम डायरेक्ट प्रोपोर्शनल का पता लगा की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, इक्वेशन क्वेश्चन ऐसे फाइंड आउट करते हैं। अब now come on second proportion, that is indirect proportion. अब इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन में क्या होगा, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल के केस में उल्टा होगा। डायरेक्ट के केस में क्या हो रहा था, x की वैल्यू इंक्रीज हो रही थी तो y की वैल्यू भी क्या हो रही थी, इंक्रीज हो रही थी। लेकिन x की वैल्यू अगर इंक्रीज होगी तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज, और अगर x की वैल्यू डिक्रीज हो रही है तो y की वैल्यू इंक्रीज, मतलब एक, एक की वैल्यू बढ़ रही है तो y की वैल्यू घट जाएगी, और अगर x की वैल्यू घट रही है तो y की वैल्यू बढ़ जाएगी, उल्टा होगा, अपोजिट। सपोज हमारे पास ट्वेंटी स्वीट्स हैं, ठीक है, और हमको इनको बांटना है, यहाँ पे नंबर ऑफ चिल्ड्रन हो जाएंगे और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड कि हमको बांटना है, या ठीक है, या रिसीव्ड लड्डू, रिसीव्ड स्वीट्स हो जाएगी। सपोज हमको ट्वेंटी स्टूडेंट्स में बांटना है तो क्या करेंगे, एक एक लड्डू दे देंगे सबको। टेन के उसमें बांटना है तो कितने आएंगे, टू टू लड्डू आएंगे। फाइव के उसमें आएंगे तो कितना आएगा, टू फोर लड्डूज आएंगे। टू के उसमें करेंगे तो कितना होगा, टेन लड्डूज आएंगे।
वन के उसमें करेंगे तो कितना होगा, वन डिवाइडेड करेंगे तो क्या होगा, एक बच्चे को देना होगा तो पूरे के पूरे बीस लड्डू ही हम एक बच्चे को दे देंगे। अब यहाँ पे देखो, अगर इसको x माना और इसको y माना तो x की वैल्यू अगर डिक्रीज हो रही है तो y की वैल्यू इंक्रीज होना चाहिए, x की वैल्यू कम होते जा रही है, देखिए डिक्रीज twenty ten y five two one, क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो y की वैल्यू बढ़नी चाहिए वन, हाँ फिर टू और ज़्यादा हो गई फोर टेन ट्वेंटी, तो क्या होगी, y की वैल्यू बढ़ रही है, मतलब ये कंडीशन कौन सी होगी, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन की। अब इसके क्वेश्चन कैसे आते हैं, आप लोगों को मैं इसके क्वेश्चन बताती हूँ। हाँ, और इसकी कंडीशन क्या होती है, x y equals to k, यहाँ पे x अपॉन वाई नहीं होगा, यहाँ पे x y equals to k हो जाएगा। इसका आप क्वेश्चन देखिए, आप क्वेश्चन, आपके पास स्पीड है और यहाँ पे टाइम है, आपकी स्पीड है सिक्सटी किलोमीटर और टाइम लग रहा है आपको जो भी है मुंबई पहुंचने में या आगरा पहुंचने में बीस मिनट लग रहे हैं, ठीक है। तो आपकी स्पीड अगर एट्टी होगी तो आपको कितना टाइम लगेगा, क्वेश्चन मार्क, तो आपको कितना टाइम लगेगा। कंडीशन क्या है, x y equals to k, इसको x और इसको y, अगर हम x का मल्टीप्लाई y में करेंगे तो कितना होगा, सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी हो जाएगा, इक्वल्स टू क्या रखना है, k। अब k क्या है हमारा, एट्टी, तो एट्टी मल्टीप्लाई बाय, अब यहाँ पे इसको हम a मान लेंगे, b मान लेंगे या c मान लेंगे, a, ठीक है। सिक्स टू जा twelve, double zero equals to eighty multiply by A, eighty इसके अपॉन में चला जाएगा, twelve hundred divided by eighty equals to में क्या चल रहा है, ए, जीरो से जीरो कट, टू फोर जा एट, टू सिक्स जा ट्वेल्व, जीरो का जीरो, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स थर्टी, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, तो कितनी आ गई यहाँ पे ए की वैल्यू फिफ्टीन आ गई, ठीक है। ए बी सी डी आप कुछ भी ले सकते हो। तो एट्टी की स्पीड से अगर वो चल रहा है तो वो कितने मिनट में पहुंच जाएगा, पंद्रह मिनट में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बस यही है इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल में कि अगर x की वैल्यू डिक्रीज हो रही है तो y की वैल्यू इंक्रीज होगी, अगर x इंक्रीज हो रहा है तो y क्या होगा, डिक्रीज होगा। और यहाँ पे x y का मल्टीप्लाई होगा इक्वल्स टू के, और इन डायरेक्ट में क्या होगा, x upon y equals to k. Now your introduction part is completed. If you have any query and doubt, please write down in comment box. Like and subscribe my channel. Thank you.